अस्सलाम everyone, welcome to Law Wits. आज हम डिस्कस करेंगे House Of Representatives को। इससे पहले हम US Congress में सेनेट डिस्कस कर चुके हैं और मैंने आपको कहा था कि हम जो नेक्स्ट वीडियो है वो इंशाअल्लाह House Of Representative पर डिस्कस करेंगे ताकि हमारा ये टॉपिक कवर हो जाए US Congress का। तो basically I have already told you कि US Congress जो है वो बाई कैमरलिज्म पर मबनी है, यानी कि टू हाउसेस पर, और उसका अपर हाउस जो है वो सेनेट है, जिसे हम डिस्कस कर चुके हैं डिटेल में, और आज हम उसका lower house House of Representatives को डिस्कस करेंगे। तो यूएसए का कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल वन सेक्शन वन ही बताता है कि जो लेजिस्लेटिव पावर्स होंगे तमाम वो वेस्ट की गई हैं कांग्रेस को, और कांग्रेस के दो हाउसेज होंगे, Senate and House of Representatives. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो US Congress में सेनेट है वो इक्वल रिप्रेजेंटेशन शो कराती है तमाम स्टेट्स की, लेकिन इसके बरक्स House Of Representatives में इक्वल रिप्रेजेंटेशन तो नहीं होती स्टेट्स की, बल्कि वहाँ पे प्रोपोर्शनल बेस पर आते हैं, यानी कि जो पॉपुलेशन बेस पर तमाम स्टेट्स के उसके हिसाब से सीट्स पर आते हैं। अब चाहे वो स्टेट में जितनी भी ज़्यादा रिहाइश हो या कम रिहाइश हो, उसके हिसाब से आते हैं, जबकि इसके बरक्स सेनेट में वहाँ पर इक्वालिटी शो कराने के लिए हर स्टेट से दो मेंबर्स आते हैं। तो टोटल यूएसए के फिफ्टी स्टेट्स है तो हंड्रेड सीट्स होती हैं सेनेट की। जबकि House Of Representatives में इस तरह होता है कि पॉपुलेशन वाइज लोग आते हैं, जैसे हमारे यहाँ भी ये होता है कि जो नेशनल असेंबली है उसमें पॉपुलेशन वाइज लोग आते हैं। सेनेट में स्टेट को रिप्रेजेंट करते हुए लोग आते हैं, जबकि House Of Representatives में स्टेट्स के भी जो जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसके हिसाब से जो भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती हैं वो रिप्रेजेंट करते हुए यहाँ पर बैठते हैं, और यहाँ की टोटल सीट्स होती हैं फोर थर्टी फाइव, जबकि सेनेट की हैं हंड्रेड। तो अगर लॉ मेकिंग की बात की जाए तो मेन जो कांग्रेस का काम है वो लॉ मेकिंग ही है, क्योंकि आर्टिकल वन और सेक्शन वन भी US Constitution का कहता है कि जो लेजिस्लेटिव ब्रांच होगी वो कांग्रेस होगी, और कांग्रेस का काम तमाम क्या होगा, लेजिस्लेशन करना। दोनों के मेंबर्स जो हैं वो डायरेक्ट वोट के थ्रू ही आते हैं, इसमें इनडायरेक्टली कोई नहीं आता, यहाँ डायरेक्ट वोट के थ्रू ही आते हैं रिप्रेजेंट करते हुए, और तमाम सिटीज़न जो है वो वोट देते हैं इन्हें, ठीक है। और जैसे कि US Congress लॉ मेकिंग का काम है और ख़ास डिफरेंस नहीं है सेनेट और House Of Representatives में, कुछ मखसूस डिफरेंशिएट्स हैं इनमें जो हम आगे डिस्कस करेंगे। और members of House of Representatives की क्वालिफिकेशन ये होनी चाहिए कि कम अज़ कम वो पच्चीस साल के हों और यूएस के रिहाइश भी हो, सात साल तक उनकी कम अज़ कम सिटीज़नशिप हो यूएसए में, और ये भी कि जिस भी स्टेट से वो आ रहे हैं उसके रेजिडेंट भी लाजमी हों, क्योंकि यहाँ पर डुअल सिटीजनशिप होती है तो इट मीन्स कि उनके पास लाजमी डुअल सिटीजनशिप हो, ठीक है। और जो US Congress में ये House Of Representatives है वो आफ्टर टू इयर्स बाद री इलेक्ट होता है। जैसे कि हमने सेनेट में पढ़ा था कि सेनेट के आफ्टर सिक्स इयर्स जो है वो री इलेक्ट होते हैं, तो यहाँ पर इनका duration आफ्टर टू इयर्स जो है वो वापस री इलेक्शन होते हैं। और सेशंस में हमने दोनों में सेम ही है कि हमने सेनेट में भी पढ़ा था कि at least one in a year उन्हें सेशन में आना होता है लाजमी, और यहाँ पर भी House Of Representatives में भी सेम यही है। अब अगर हम पावर्स एंड फंक्शंस की बात करें कि House Of Representatives की पावर्स क्या हैं, तो वो ये हैं। तो मेन हमें सबसे पहले पता है कि इनका काम ही लेजिस्लेशन करना है अमेरिकन कांग्रेस का। जिस तरह से हमने सेनेट में भी पढ़ा है, उनका काम मेन जो सबसे पहला है वो तो लेजिस्लेशन ही करना है, क्योंकि तमाम पावर्स जो आर्टिकल वन दे रहा है लेजिस्लेशन की वो सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस को दे रहा है। तो फिर यहाँ पर किसी भी किस्म का जो भी लेजिस्लेशन के लिए बिल इनिशिएट हो सकता है वो House Of Representatives से भी हो सकता है या फिर हाउस ऑफ जो सॉरी सेनेट है वहाँ से भी बिल कोई भी इनिशिएट हो सकता है लेजिस्लेशन के लिए, क्योंकि यहाँ पर दोनों हाउसेस के पास इक्वल पावर है। जबकि इसके बरक्स अगर हम यू यूके का कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे थे, वहाँ पर इक्वली अगर हम देखें तो हाउसेस के पास पावर्स नहीं थी लेजिस्लेशन में, वहाँ पर ज़्यादा पावर्स हाउस ऑफ कॉमन्स के पास हैं, लेकिन यहाँ पर इक्वल पावर्स हैं लेजिस्लेशन की दोनों हाउसेस के पास। और हमने ये भी पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में लाजिम है कि वो कोई भी अगर बिल इनिशिएट हुआ है तो वो टू थर्ड मेजॉरिटी से सिर्फ़ और सिर्फ जो उनकी लेजिस्लेचर जो है अंदर अपने कांग्रेस में वहाँ पर पास होगा। अगर टू थर्ड से वहाँ पर होगा उसके बाद जो रेटिफाई होगा अगर स्टेट लेजिस्लेचर से, तब जाकर कहीं जा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होगी इसकी। मतलब कि अगर अमेरिकन कांग्रेस में भी वो अगर टू थर्ड से पास हो गया है तो वो डायरेक्ट जो बिल है वो प्रेसिडेंट के पास नहीं जा सकता, उस पर लाजिम है कि वो स्टेट्स के सारे लेजिस्लेचर्स के पास जाए। उधर भी जब स्टेट्स उसे रेटिफाई कर दें तो फिर कहाँ जाकर प्रेसिडेंट उसे एसेंट देगा। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का ये प्रोसेस है यहाँ पर, ये पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ सैलिएंट फीचर्स में। इसके बाद अगर फाइनेंशियल कंट्रोल की बात की जाए तो मेन यही है, और ये तमाम ये वाली पावर जो है वो House Of Representatives के पास है कि जो फाइनेंशियली काम है, यानी कि जो बजट से रिलेटेड चीज़ें हैं वो सिर्फ और सिर्फ वो वाले बिल्स या उस हिसाब से कोई भी अगर प्रोसीजर है तो वो House Of Representative ही हमेशा इनिशिएट करता है। ऐसा कोई भी काम जो फाइनेंशियल से रिलेटेड हो या मनी बिल्स हों या पब्लिक बिल्स हों, वो सेनेट कभी भी इनिशिएट नहीं करती, वो सिर्फ और सिर्फ House Of Representative ही इनिशिएट करता है। या फिर टैक्स इम्पोज कर टैक्स इम्पोज करना, इस तरह के जो भी हैं या कलेक्शन, वो सब House Of Representatives में होता है।
उसके बाद अगर हम एग्जीक्यूटिव कंट्रोल की बात की जाए, क्योंकि हमने पढ़ा है कि doctrine of separation of power जो है वो ये होती है कि जो तीनों ऑर्गन्स में पावर सेपरेट हुई हुई होती हैं, और जब सेपरेशन होती है तो it means check and balance भी लाजमी कहीं ना कहीं आ रहा होता है। इसी तरह जो लेजिस्लेशन है यहाँ पर US Congress में, वो भी एग्जीक्यूटिव्स का काम करती है। कुछ ऐसे काम हैं जो एग्जीक्यूटिव्स के करती है, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया था सेनेट का ये काम है कि वो एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस कुछ परफॉर्म कर रही होती है, जैसे कि अगर प्रेसिडेंट कोई भी ट्रीटीज़ करता है तो वो रेटिफाई तब तक नहीं कर सकता जब तक कि कंसेंट ना ले ले किसका, सेनेट का। इसी तरह अगर कोई भी ऑफिशियल जो अथॉरिटीज़ हैं उन्हें जो है वो अथॉरिटी कोई भी किस्म की देनी है या कोई भी उनकी सर्विसेज के लिए उनको सैलरीज देनी है, तो वो सब भी कांग्रेस जो है वो हिसाब करती है उसका। इसी तरह अगर हम इन्वेस्टिगेशंस की बात की जाए तो कांग्रेस जो है वो इन्वेस्टिगेट भी करती है बहुत सारे मामलों में, जैसे कि कांग्रेस में और सेनेट के जो सेनेट है और House Of Representatives हैं, इनमें कुछ कमेटीज़ बनी हुई होती हैं हर काम के लिए। हर चीज़ के लिए अगर कोई बिल इनिशिएट हुआ है तो वो किसी कमेटी में जाएगा, या रूल्स के लिए भी कमेटीज़ होती हैं अलहदा अलहदा सी। और इसी तरह जैसे कि मैंने आपको बताया था सेनेट में पहले भी के जो इम्पीचमेंट का अगर किसी भी किस्म के इंसान के लिए, चाहे वो प्रेसिडेंट है या कोई भी पब्लिक ऑफिशियल्स हैं, उनके लिए इम्पीचमेंट का कोई भी चार्ज लगा है तो उसके ट्रायल जो हैं वो कहाँ चलते हैं, सेनेट में चलते हैं। तो उसके लिए अगर वो चाहें किसी भी बंदे को इंक्वायरी के लिए बुलवाना चाहें, इन्वेस्टिगेशन के लिए किसी भी आम बंदे को भी, तो वो बुलवा सकते हैं और एविडेंस भी ले सकते हैं। मतलब कि ये काम भी जुडिशल जो है वो थोड़ा कांग्रेस करती है। सिलेक्टिव फंक्शंस की अगर बात की जाए तो उसमें ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि अगर ऐसा हो कि प्रेसिडेंट का इलेक्शन चल रहा है और टाई हो चुका है, जैसे कि अभी हम इंशाल्लाह इसे नेक्स्ट वीडियो में कभी डिस्कस करेंगे कि उधर इलेक्ट्रो इलेक्टोरल कॉलेज का क्या कॉन्सेप्ट है। इसमें उधर एक इलेक्टोरल कॉलेज बनता है जहाँ पर जिस जो जो है वो प्रेसिडेंट को इलेक्ट करने के लिए बनाया जाता है, बिल्कुल अलहदा होता है, उसमें कांग्रेस के लोग शामिल नहीं होते। लेकिन इन केस ऐसा हो कि जो इलेक्टोरल कॉलेज ने प्रेसिडेंट को इलेक्ट किया है वो टाई हो चुका है, ठीक है, और टाई हो चुका है, उसके लिए अगर कोई वोट चाहिए तो फिर यहाँ पर जो है वो कांग्रेस जो है वो एक्टिव हो जाता है और कांग्रेस जो है वो किसी भी कैंडिडेट को मेजॉरिटी के हिसाब से इलेक्ट कर सकता है, अपने वोट दे सकता है।
तो अगर कोई भी थ्री ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो टाई हो चुके हैं और इस अव्वल हैं, तो उनमें से किसी को भी इलेक्ट कर सकता है कांग्रेस वोटिंग के थ्रू, यहाँ पर एक्टिव हो जाएगा। और इसी तरह अगर कोई भी कैंडिडेट वाइस प्रेसिडेंट के लिए सिक्योर नहीं कर चुका कर सका है एक अव्वल सीट, तो वहाँ पर भी जो सेनेट है वो इलेक्ट कर सकता है वाइस प्रेसिडेंट को। इसीलिए जो वाइस प्रेसिडेंट भी जो भी होता है मुल्क का, वो भी जो स्पीकर होता है सेनेट का या जो सॉरी चेयरमैन होता है वो वाइस प्रेसिडेंट बनता है। जुडिशल पावर्स की बात की जाए तो जो कांग्रेस है वो हमें पता है कि लॉज बनाती है जुडिशरी के मामलात के लिए भी, क्योंकि जो जुडिशरी के लिए जो उनके प्रोसीजर चलेंगे, जिस तरह के उनके रूल्स होंगे, तो वो भी कांग्रेस उनको बना के देती है। और ये भी कि कोर्ट कोर्ट्स की कहाँ कहाँ तक जुरिस्डिक्शंस होंगी, वो भी तमाम पावर्स कांग्रेस के पास हैं। और इस तरह भी है इनकी जुडिशल पावर कि जिस तरह एक इम्पीचमेंट का ट्रायल है वो भी पूरा कांग्रेस में चलता है और कांग्रेस के सेनेट में, हाउस में, तो यहाँ भी जुडिशल पावर कांग्रेस की आ गई। तो जैसे कि US Constitution में सेपरेशन ऑफ पावर है, तो सेपरेशन ऑफ पावर मुकम्मल तौर पर नहीं है क्योंकि चेक एंड बैलेंस है। जैसे हम यही देख सकते हैं कि किस तरह से कांग्रेस जो है वो प्रेसिडेंट के और मतलब कि एग्जीक्यूटिव्स के और जुडिशरी के मामलात में इन्वॉल्व है। इसी तरह जुडिशरी भी एग्जीक्यूटिव्स और लेजिस्लेचर के मामलात में इन्वॉल्व है और सब इसी तरह एक दूसरे पर चेक एंड बैलेंस रखते हैं। तो ये था House Of Representatives के हवाले से कि वो किन पर मबनी है और साथ साथ उसके क्या पावर्स हैं, और जनरली भी हमने डिस्कस कर लिया और डिफ्रेंशिएट भी कर लिया कि सेनेट और House Of Representatives के दोनों के पावर्स में क्या डिफ्रेंशिएट है। तो ये था आज की वीडियो में, उम्मीद है आप सबको समझ आया होगा। और अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया या कोई भी क्वेरी है तो you all can ask me in the comment box. I will try my best to answer you all. And if you like the video please hit the like button and subscribe the channel. जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।